प्रिय विद्यार्थियों नमस्कार, एजुकेशन स्कूल यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। हम पढ़ रहे थे mixture एंड Alligation, जिसकी दो क्लास पहले हो चुकी हैं, जिसमें हमने 12 क्वेश्चन सोल्व कर लिए थे। क्वेश्चन नंबर 13 से देखो, क्वेश्चन नंबर 13 में क्या है, एक बर्तन में 60 लीटर दूध है, उसमें से 12 लीटर दूध निकालकर पानी भर दिया जाता है, फिर से उस मिश्रण में 12 लीटर दूध निकालकर पानी भर दिया जाता है, परिणामी मिश्रण में दूध और पानी का अनुपात क्या होगा। मिश्रण दूध है 60 लीटर, उसमें से 12 लीटर निकाला गया है, तो लिखेंगे निकाला गया भाग, निकाला गया भाग, भाग निकालेंगे, कौन सा भाग निकाला गया है, दूध निकाला गया है 12 लीटर और टोटल कितना है 60 लीटर, तो 12 से कैंसिल कर देंगे एक बार में और 5 बार में, यानी 1/5 भाग निकाला गया है। ठीक है, शेष भाग लिख लेंगे, शेष भाग कितना बचेगा, यानी टोटल 5 है, 5 में से एक निकाल दिया गया, 4 बचा है, यानी 4/5 भाग बचा है, क्योंकि एक भाग निकाल लिया गया, तो 4/5 भाग शेष है। फिर ये प्रक्रिया दो बार की जाती है, तो शेष दूध कितना बचेगा, देखो शेष दूध पहली बार कितना बचा 4/5, फिर दूसरी बार एक बार और की जाती है ये प्रक्रिया, फिर 4/5, दोनों बार पानी भर दिया जाता है, तो क्या हो जाए चार गुणा चार सोलह बटा पच्चीस। अब सोलह बटा पच्चीस क्या है, ये शेष दूध है, यानी दूध 16 है तो टोटल मिश्रण कितना है 25, यानी ये क्या है लिख लेना शेष दूध, और ये, ये है कुल मिश्रण, कुल मिश्रण, ये कुल मिश्रण। उसके बाद देखो क्या पूछा है, दूध और पानी का अनुपात, तो दूध अनुपात पानी कितना हो जाएगा, देखो भाई दूध कितना है 16 भाग और पानी भाई मिलाया पानी गया है ना, तो टोटल मिश्रण कितना है 25, तो 16 दूध है तो बच गया वो क्या है पानी, तो 25 में से 16 घटा देंगे कितना बचेगा 9, तो अनु पानी कितना है 9। अब ये कैंसिल होता नहीं तो क्या हो जाएगा सोलह अनुपात नौ, ये हमारा आंसर होगा जो ऑप्शन ए में है। क्वेश्चन नंबर 14, शुद्ध दूध से भरे हुए किसी बर्तन से 20% दूध को निकालकर उतनी मात्रा का पानी डाल दिया जाता है तथा यह प्रक्रिया 3 बार दोहराई जाती है। तीसरी प्रक्रिया के बाद बर्तन में शुद्ध दूध की मात्रा घटकर कितनी रह जाएगी। मात्रा पूछिए और ऑप्शन दे रखे हैं प्रतिशत में, तो कैसे करेंगे देखो, तो लिखेंगे निकाला गया भाग, निकाला गया भाग कितना निकाला गया है? बीस प्रतिशत। बीस प्रतिशत का मतलब बीस बटा सौ, यानी एक बटा पाँच, वही सेम क्वेश्चन बन जाएगा। ठीक है, इसको हम एक बटा पाँच लिख दिया बीस प्रतिशत को। ठीक है, उसके बाद लिखेंगे शेष भाग। तो शेष भाग कितना बचेगा? भाई टोटल पांच है, पांच में से एक निकाला गया तो कितना बचा? चार, और कुल कितना है? पांच। शेष भाग में शेष दूध लिखेंगे, शेष दूध कितना हो जाएगा? चार बटा पांच। फिर यह प्रक्रिया तीन बार दोहराई जाती है, तीन बार दोहराएंगे तो क्या हो जाएगा? फिर लिखेंगे शेष दूध चार बटा पांच गुणा में चार बटा पांच गुणा में चार बटा पांच, कैंसिल ही होता नहीं, तो चार की क्यूब चौंसठ और पांच की क्यूब एक सौ पच्चीस। ये है कुल मिश्रण, बार बार लिखने की जरूरत नहीं है, कुल मिश्रण। और ये है उस मिश्रण में दूध, ये दूध का भाग है। ठीक है, या लिख लेना शेष दूध, तो ये हो जाएगा चौसठ बटा एक सौ पच्चीस, यानी एक सौ पच्चीस में से चौसठ दूध है। अब क्या पूछा है? प्रतिशत निकालना है, तो सीधा सौ से गुणा कर देंगे। भाई प्रतिशत कुल मिश्रण पे निकालते हैं, कुल कितना एक सौ पच्चीस, उसमें दूध है चौसठ, तो प्रतिशत निकालना चौसठ बटा एक सौ पच्चीस गुणा में सौ। ठीक है, अनुपात पूछता तो ये चौसठ है और पानी का एक सौ पच्चीस में से चौसठ घटा के लिख देते। ठीक है, लेकिन प्रतिशत पूछा है पच्चीस से चार बार में, पच्चीस से पांच बार में, अब ये कैंसिल होता नहीं, तो क्या करेंगे देखो भाई, इसको गुणा करके पांच से भाग देंगे। इससे आसान क्या है, ऊपर नीचे दोनों को दो से गुणा कर दो, दो से गुणा कर देंगे तो नीचे क्या हो जाएगा दस, एक अंक के बाद दशमलव लगा दो। ठीक है, तो हम क्या करेंगे सीधा इसको दो से गुणा कर लो ऊपर, चार गुणा दो आठ, आठ को इससे करेंगे तो चौसठ, चौसठ की आठ की गुणा करेंगे तो यानी आठ की क्यूब हो जाएगी पाँच सौ बारह, और एक अंक के बाद दशमलव लगा दो, प्रतिशत पूछा तो प्रतिशत, ये गुणा में आसान हो जाता है। फिर देख लो मैंने गुणा कैसे किया, चौसठ गुणा चार को गुणा करेंगे, चौसठ को चार से गुणा करेंगे, फिर उसको पांच से भाग करेंगे, यही आंसर आएगा। ठीक है, यानी चौसठ को चार से गुणा किया और पांच से भाग, तो मैंने क्या किया ऊपर नीचे दो से गुणा कर दिया, कोई फर्क नहीं पड़ता। नीचे क्या बन गया दस, और ऊपर मैंने दो से गुणा कर दिया, गुणा किया जो चार गुणा दो आठ, आठ की क्यूब कितना होता है पाँच सौ बारह, तो मैंने पाँच सौ बारह एक अंक के बाद दशमलव लगा दिया। ठीक है, ऐसी शॉर्ट ट्रिक अपनाओगे तभी जल्दी सोल्व कर पाओगे एग्जाम में। ठीक है, पाँच से भाग देते टाइम लगता, तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा इक्यावन पॉइंट दो प्रतिशत, जो ऑप्शन सी में है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, दो समान बर्तनों को पानी और दूध से तीन अनुपात चार और पांच अनुपात तीन के अनुपात से भरा जाता है। दो बर्तन उनमें दूध का और पानी का अनुपात ये है, यदि इन मिश्रणों को तीसरे बर्तन में डाला जाता है तो नए मिश्रण में पानी और दूध का अनुपात बताएं। तो पहले पानी है फिर दूध है, लिखो पानी और फिर लिखेंगे दूध। क्या अनुपात है? पहले में है तीन अनुपात चार, तो लिखो तीन अनुपात चार बर्तन में, या ए बी जो नाम दे लो इनका देना चाहो तो नाम आप। दूसरे बर्तन में है पांच अनुपात तीन, तीसरे बर्तन में डाला जाता है ये। फिर पानी और दूध का अनुपात पूछा है भाई, पहले इनकी मात्रा बराबर होनी चाहिए, ठीक है। तो बराबर करने के लिए क्या करेंगे, पहले देखो कितना है, चार और तीन टोटल है ये सात अनुपात में सात, ये है पांच और तीन आठ। इनकी मात्रा बराबर होनी चाहिए। बराबर होने के लिए क्या करेंगे, इन दोनों का एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम कितना आएगा, सात और आठ का छप्पन, सात से भाग देंगे छप्पन को, कितना आएगा आठ, तो इसको हम आठ से गुणा कर देंगे। आठ से भाग देंगे कितना आएगा सात, तो इसको सात से गुणा कर देंगे। अब ये बराबर हो जाएगा अनुपात। देखो चार और तीन सात, सात गुणा आठ छप्पन, सात पांच और तीन आठ, आठ गुणा सात छप्पन, क्यों बराबर मात्रा होगी तभी तो अनुपात में मिला पाएंगे हम, ठीक है। उसके बाद तीसरे बर्तन में पानी और दूध का अनुपात, तो लिख लेना तीसरे बर्तन में, बर्तन में पानी और दूध, पानी और दूध किस अनुपात में होगा, तो बराबर लिख लेना। तो पानी टोटल कितना हो जाएगा, देखो पानी को पानी जोड़ दो, आठ गुणा तीन चौबीस, पूरे अनुपात को गुणा होगी ना, तो पानी हो जाएगा चौबीस प्लस दूसरे बर्तन में हो जाएगा सात गुणा पांच पैंतीस, ये तो हो गया पानी। दूध, दूध देखो पहले बर्तन में आठ गुणा चार बत्तीस प्लस सात गुणा तीन दूसरे में इक्कीस, कि दोनों में छप्पन छप्पन लीटर में मिश्रण बना लिया ना मैं, तो अब जोड़ेंगे इनको, पाँच और चार नौ, तीन और दो पाँच, उनसठ बटा दो और एक तीन और पाँच, यानी उनसठ अनुपात तिरपन होगा भाई, उनसठ अनुपात तिरपन, उनसठ अनुपात तिरपन जो ऑप्शन डी में है। बी में देखो आप क्या, तिरपन अनुपात उनसठ, तो पहले क्या पूछा गया है, पानी फिर दूध, तो पहले पानी का ही लिखेंगे, तो पानी का कितना है उनसठ और फिर दूध का है तिरपन, तो ऑप्शन हमारा डी होगा। इन बातों का आप ध्यान रखना, ऑप्शन डी। क्वेश्चन नंबर सोलह, तीन प्रयोगों में अम्ल और पानी का अनुपात दो अनुपात एक, तीन अनुपात दो, पांच अनुपात तीन है। समान मात्रा के तीनों प्रयोगों में से एक मिश्रण बनाया जाता है। मिश्रण में पानी और अम्ल का अनुपात बताओ। भाई तीनों को मिला के एक बर्तन में मिलाया जाता है, तो इनका अनुपात पूछा फिर अम्ल और पानी का, तो यहाँ लिखेंगे अम्ल और पानी। क्या अनुपात दे रखा है? पहले बर्तन में है दो अनुपात एक, दूसरे में है तीन अनुपात दो, तीसरे में है पांच अनुपात तीन। तो पहले इनकी मात्रा बराबर करेंगे। इसमें कितना टोटल अनुपात तीन, दूसरे में तीन और दो पाँच, तीसरे में पाँच और तीन आठ। इनका एलसीएम ले लेंगे भाई। एलसीएम कितना आएगा? पाँच तीय पंद्रह, पंद्रह गुना आठ एक सौ बीस। तीनों में कॉमन कुछ है नहीं तो एलसीएम आएगा एक सौ बीस। इनका एलसीएम निकाल लिया एक सौ बीस। तो देखो तीन से भाग करेंगे तो चालीस बार में, तो इस अनुपात को हम चालीस से गुणा करेंगे। पाँच से भाग देंगे चौबीस बार में, तो इसको हम चौबीस से गुणा करेंगे। आठ से भाग देंगे तो पंद्रह, तो इसको हम पंद्रह से गुणा करेंगे। अब पूछा है तीनों को एक बर्तन में डाल दिया जाता है तो पानी और अम्ल का अनुपात, तो लिखेंगे पानी बटा अम्ल का अनुपात लिख लेंगे। पानी टोटल कितना हो जाएगा? पानी देखो पहले इसमें क्या दिया था अम्ल, और लास्ट में क्या पूछा है? पहले पानी और फिर अम्ल, तो पहले पानी का लिखेंगे चालीस गुणा एक चालीस प्लस दूसरे बर्तन में चौबीस गुणा दो अड़तालीस, तीसरे में पंद्रह गुणा तीन पैंतालीस। ये तो हो गया पानी का। फिर अम्ल का चालीस गुणा दो अस्सी प्लस चौबीस गुणा तीन बहत्तर प्लस पंद्रह गुणा पाँच पिचहत्तर। अब इनको जोड़ दो भाई, पाँच और आठ तेरह, तीन हासिल एक, चार चार आठ चार बारह और एक तेरह, एक सौ तैतीस। पाँच और दो सात, सात सात चौदह और आठ बाईस, यानी एक सौ तैतीस अनुपात दो सौ सत्ताईस, एक सौ तैतीस अनुपात दो सौ सत्ताईस ऑप्शन बी में है भाई, ये हमारा राइट है बी ऑप्शन। लेकिन इसमें क्या लिख रखा है, पहले दो सौ सत्ताईस फिर एक सौ तैंतीस। ये क्वेश्चन एग्जाम में आए हुए हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, ठीक है। तो देख लेना ऑप्शन में इस तरह ही मिलेंगे आपको, क्योंकि पहले क्या था अमल, तो आप अमल का लिख देते हैं तो गलत हो जाता, क्योंकि लास्ट में पूछा क्या है, पानी और अम्ल का अनुपात, तो क्या हो जाएगा एक सौ तैंतीस अनुपात दो सौ सत्ताईस, ऑप्शन बी ये हमारा राइट होगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह, दो मिश्र धातुओं में टिन तथा लोहा एक अनुपात दो और तीन अनुपात दो के अनुपात में है। यदि मिश्र धातुओं को तीन अनुपात चार वजन के अनुपात में मिलाया जाता है तो नए मिश्र धातुओं में टिन तथा लोहे का अनुपात क्या होगा। ये क्वेश्चन थोड़ा चेंज कर दिया भाई, हर टाइप का क्वेश्चन आपको देखने का मिलेगा, ठीक है। तो पहले लिखो क्या, टिन और लोहा, टिन और लोहा किस अनुपात में है? पहले में है मिश्र धातु, उसमें एक अनुपात दो, दूसरे में है दो अनुपात तीन। हम धीरे धीरे आगे बढ़ते जाएंगे क्वेश्चन में, लेवल में, ठीक है। सबसे पहले क्या लिखते थे? टोटल अनुपात जोड़ के लिखो तीन, फिर इनका पांच। पहले इनका अनुपात बराबर यानी मात्रा बराबर करेंगे। कैसे करेंगे? इनका एलसीएम लेंगे दोनों का, कितना आएगा? पंद्रह। क्यों अनुपात में तभी मिला पाएंगे ना भाई जब इनकी मात्रा बराबर होगी। तो तीन से भाग देंगे पांच गुणा यानी पांच से होगी, पांच से भाग देंगे तीन। अब क्या होगा, इनकी मात्रा बराबर हो गई, ठीक है, मात्रा बराबर हो गई। लेकिन आगे क्या बोलता है, बराबर नहीं करनी। क्या बोलता है, यदि मिश्र धातुओं को तीन अनुपात चार वजन के अनुपात में मिलाया जाता है, यानी पहले का तीन भाग और दूसरे का चार भाग लिया जाता है, तो पहले को हम तीन से और गुणा करेंगे, जो अब की बार बराबर मात्रा नहीं लेनी भाई, पहले का तो तीन भाग और दूसरे का चार भाग वजन के अनुपात में मिलाया जाता है, तो नए मिश्रण में टिन और लोहे का अनुपात क्या होगा, ठीक है। अब इससे गुणा करेंगे, पांच गुणा तीन पंद्रह, तो इसको पंद्रह से गुणा करेंगे। चाहो तो आप इसको कैंसिल भी कर सकते हो यहाँ भाई, क्योंकि बाद में भी कैंसिल करना पड़ेगा। एक बार पहले वैसे ही देख लो आप, पांच गुणा तीन पंद्रह, पंद्रह से गुणा करेंगे तो क्या पूछा है, टिन और लोहा। टिन ऊपर लिखेंगे, नीचे लिखेंगे लोहा। देखो पहले टिन पांच गुणा तीन पंद्रह से गुणा करना है तो टिन हो जाएगा पंद्रह प्लस चार गुणा तीन बारह, इसको बारह से गुणा करेंगे ये हो जाएगा चौबीस, बटा में लोहा पंद्रह गुणा दो तीस प्लस बारह गुणा तीन छत्तीस, ये हो जाएगा उनतालीस बटा में छियासठ। अब इसको तीन से हम कैंसिल करेंगे तो क्या हो जाएगा, तीन से तेरह, ये तीन से बाईस, यानी तेरह अनुपात बाईस, ऑप्शन डी है, ठीक है भाई। लेकिन इसको हम यहां आसान भी बना सकते थे, ये तरीका आपने समझ लिया इतना, ठीक है, ये था सिंपल तरीका। लेकिन हम चाहते तो क्या कर सकते थे, दूसरा देखो भाई, हम दोनों अनुपात में है तो क्या करेंगे, ये गुणा में है पांच और तीन और ये भी तीन और चार गुणा में है, तीन से तीन यही कैंसिल कर दो दोनों में, और कोई कैंसिल होता तो और कर दो, और नहीं होता अब पांच से गुणा कर देते, पांच गुणा एक पांच प्लस पांच गुणा दो दस, नहीं सॉरी, पांच गुणा एक पांच और चार गुणा दो आठ बटा में क्या है लोहा, पाँच गुणा दो दस प्लस चार गुणा तीन बारह, कितना आता तेरह बटा बाईस। आंसर वही आता तेरह बटा बाईस। लेकिन क्या हुआ, एक तो कैलकुलेशन छोटी हो गई, यहीं पे तीन से तीन कैंसिल कर दिया, हमें पंद्रह से गुणा करना पड़ता, उसकी जगह हमने पाँच से किया। दूसरा बाद में कैंसिल नहीं करना पड़ा, भाई पहले कितना आया था हमारा, तीन से गुणा करें उनतालीस बटा छियासठ, तो तीन से हम यहाँ कैंसिल करना पड़ा, इसलिए यहीं पे आसान बना दो इसको, ठीक है। तो ऑप्शन डी हो जाएगा भाई। क्वेश्चन नंबर अठारह, तीन कंटेनर जिनका अनुपात दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में है, स्प्रिट और पानी के मिश्रण से पूरे भरे हुए हैं। पहले कंटेनर में स्प्रिट और पानी का अनुपात चार अनुपात एक, दूसरे कंटेनर में अनुपात ग्यारह अनुपात चार और तीसरे कंटेनर में अनुपात सात अनुपात तीन है। तीनों के मिश्रण को एक बड़े कंटेनर में मिला दिया जाता है। परिणामी मिश्रण में स्पिरिट और पानी का अनुपात क्या होगा? तो लिखेंगे भाई, तीन कंटेनर हैं, क्या क्या उनमें, स्पिरिट और पानी, तीन है। लेकिन ये है ना कंटेनर का अनुपात है भाई दो अनुपात तीन अनुपात चार, यानी पहले में दो लीटर है टोटल मिश्रण, तो दूसरे में तीन और तीसरे में चार लीटर है। इसका कहने का मतलब ये है। और जो स्पिरिट और पानी है वो अनुपात ये है चार एक ग्यारह चार सात तीन। तो पहले में क्या है चार अनुपात एक, दूसरे में है ग्यारह अनुपात चार, तीसरे में है सात अनुपात तीन। पहले जोड़ेंगे टोटल अनुपात पांच, पहले का पांच, दूसरे का ग्यारह और चार पंद्रह, और तीसरे का सात और तीन दस। सबसे पहले क्या करेंगे इनका एलसीएम, इसके बाद एलसीएम क्या हो जाएगा, पांच और पंद्रह का पंद्रह ही रहेगा, पंद्रह और दस का तीस हो जाएगा। इनका एलसीएम आ गया तीस। इनकी मात्रा बराबर करेंगे तीनों की। पहले मात्रा बराबर करने के लिए पांच से भाग देंगे छह, यानी होगा छह से गुणा। फिर इसको करेंगे पंद्रह से भाग देंगे दो, तो दो से गुणा कर देंगे। दस से भाग देंगे तीन। अब क्या है, तीनों की मात्रा बराबर हो गई, लेकिन हमने बराबर कर दी। क्वेश्चन में क्या बोलता, बराबर नहीं है, कितनी है, दो अनुपात तीन अनुपात चार के अनुपात में। तो ये अनुपात पहले हम बराबर करेंगे तभी कर पाएंगे अनुपात, ठीक है। अब इसको कर देंगे दो, इसको तीन से गुणा, इसको चार से गुणा, ये अनुपात है भाई, ठीक है। अब इसको सोल्व कर दो। अब कैंसिल होता तो कैंसिल कर दो। देखो तीन से कैंसिल करेंगे, तीन कैंसिल, तीन कैंसिल, और छह को कर देंगे तीन दूना छह, दो आ जाएगा, ठीक है। उसके बाद दो से भी होता है, दो से कैंसिल कर दो, दो से ये कैंसिल कर दो और इसको दो बना दो।
ठीक है, अब इसमें कुछ बचा ही नहीं, एक बचा है तो कोई कैंसिल नहीं होगा। अब पूछा है लास्ट में स्पिरिट और पानी का अनुपात, तो लिखेंगे स्पिरिट और पानी। तो पहले स्पिरिट का लिखेंगे, यहां क्या बचा भाई? दो, सिर्फ दो बचा यहां पे, दो से गुणा करेंगे आठ, प्लस यहां क्या बचा है एक, तो यानी ग्यारह को एक से गुणा करेंगे ग्यारह, प्लस यहां क्या बचा है दो, तो दो से गुणा करेंगे चौदह, बटा में पानी का देखो भाई यहां पे दो बचा है, एक से गुणा करेंगे दो, प्लस चार, एक ही है ना, चार गुणा एक चार, यहां पे दो है तो तीन गुणा दो छह। अब जोड़ दो इसे, चौदह और ग्यारह पच्चीस, पच्चीस और आठ तैतीस, बटा में दस और दो बारह। अब कैंसिल हो जाएगा, तीन से ग्यारह और तीन से चार, यानी ग्यारह बटा चार, यानी ग्यारह अनुपात चार। ये नए स्पिरिट और पानी का अनुपात होगा, तीनों को मिला देंगे तब तो आंसर हो जाएगा ग्यारह अनुपात चार, ऑप्शन ए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, संपूर्ण पृथ्वी पर जमीन से पानी का अनुपात एक अनुपात दो है। भाई ये गलती से लग गया लास्ट में अनुपात, ये नहीं है, एक अनुपात दो है, तथा उत्तरी गोलार्ध में यह अनुपात दो अनुपात तीन है। दक्षिणी गोलार्ध में जमीन का पानी से अनुपात क्या होगा? भाई संपूर्ण पृथ्वी है तो पृथ्वी गोल है, लिख दिया मैंने। उसके बाद इसको उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध दो भागों में बांट रखा है, दोनों भाग क्या हैं बराबर, यानी एक अनुपात एक। ये हमने मान लिया उत्तरी यानी नॉर्थ, ये मान लिया दक्षिणी गोलार्ध यानी साउथ एस। फिर बोलता है संपूर्ण पृथ्वी पर जमीन से पानी का अनुपात एक अनुपात दो है। यह लिख लेना, संपूर्ण पृथ्वी पर, पृथ्वी पर जमीन और पानी, जमीन और पानी, ठीक है, कितना है एक अनुपात दो, तो हमने लिख लिया एक अनुपात दो। उत्तरी गोलार्ध में यह अनुपात दो अनुपात तीन, या लिख लो उत्तरी गोलार्ध, उत्तरी गोलार्ध पर कितना है दो अनुपात तीन। भाई ये दोनों एक अनुपात एक में है, उत्तरी और दक्षिणी गोलार्ध तो। लेकिन क्या बोलता है, जो उत्तरी गोलार्ध का हिस्सा है उस हिस्से पर दो भाग जमीन का है तो तीन भाग पानी का है। तो ऐसा ही पूछा है दक्ष-, दक्षिणी गोलार्ध में भाई जमीन और पानी का अनुपात क्या होगा। तो क्या करेंगे देखो, सबसे पहले वही अनुपात जोड़ेंगे, कितना हो गया तीन, और ये पाँच। फिर क्या करेंगे, दोनों का एलसीएम लेंगे। एलसीएम कितना आएगा, पाँच और तीन का पंद्रह, एलसीएम आ गया पंद्रह। फिर तीन से भाग देंगे पांच बार में, यानी इसको गुणा करेंगे पांच से और इसको गुणा करेंगे पांच से भाग देंगे तो तीन बार। अब क्या हो गया, दोनों बराबर हो गए। ये तो संपूर्ण पृथ्वी और ये है उत्तरी गोलार्ध, दोनों का मात्रा बराबर होगी, लेकिन मात्रा बराबर तो नहीं है क्योंकि उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध दो भागों में बराबर बराबर बटे हुए हैं, यानी पृथ्वी, संपूर्ण पृथ्वी उत्तरी गोलार्ध की दुगुनी है क्योंकि दो भाग है ना इसके। तो क्या करेंगे हमें, देखो इसका एक भाग है तो उत्तरी गोलार्ध को हम एक से गुणा कर देंगे और संपूर्ण पृथ्वी का एक और एक दो है तो इसको हम दो से गुणा कर देंगे। ठीक है, इसको दो से गुणा कर देंगे क्योंकि ये डबल है ना संपूर्ण, ये उसका आधा भाग है। पहले हमने बराबर कर लिया, उसके बाद इसको दो से गुणा, इसको एक से गुणा। तो अब क्या पूछा है, लिखो संपूर्ण पृथ्वी पर, दोबारा फिर से लिख लेंगे एक बार, जमीन व पानी। तो जमीन कितना हो जाएगा, देखो पांच गुणा दो दस, दस से गुणा करेंगे एक को दस, अनुपात पानी हो जाएगा पांच गुणा दो दस, दस से दो गुणा करेंगे बीस। यानी संपूर्ण पृथ्वी पर दस भाग जमीन है तो बीस भाग पानी है। ऐसे ही उत्तरी गोलार्ध पर, उत्तरी गोलार्ध पर तीन गुणा एक तीन, तो तीन से गुणा कर देंगे, तीन गुणा दो छह, अनुपात तीन तिया नौ, यानी छह भाग जमीन है तो नौ भाग क्या है, पानी है उत्तरी गोलार्ध पे। हमें पूछा क्या है, दक्षिणी गोलार्ध, तो टोटल में से अनुपात अब घटा देंगे, लिखेंगे दक्षिणी गोलार्ध पर जमीन व पानी, देखो मैंने ऊपर लिखा हुआ भाई जमीन, तो वही अनुपात चल रहा है ये, ठीक है। टोटल दस है संपूर्ण पे, उत्तरी पे छह पानी है तो दक्षिणी पे कितना बचेगा चार, इसमें से घटा देंगे चार अनुपात जमीन था नहीं तो पानी, पानी है बीस भाग संपूर्ण पे और उत्तरी गोलार्ध पे है नौ भाग पानी, तो बीस में से नौ घटा देंगे ग्यारह। पृथ्वी है दस भाग, उत्तरी पे थी छह, हमने घटा दिया चार भाग दक्षिणी गोलार्ध में पृथ्वी, और पानी बीस में से नौ घटा दिया ग्यारह भाग दक्षिणी गोलार्ध में पानी, यानी ग्यारह अनुपात चार अनुपात ग्यारह, जो ऑप्शन ए में दे रखा है भाई।
क्वेश्चन नंबर 20, 60 किलोग्राम मिश्र धातु ए को 100 किलोग्राम मिश्र धातु बी के साथ मिश्रित किया जाता है। यदि मिश्र धातु में, मिश्र धातु ए में सीसा और टीन तीन अनुपात दो के अनुपात में हो और मिश्र धातु बी में टीन और तांबा, टीन और तांबा भाई एक अनुपात चार के अनुपात में हो, तो नई मिश्र धातु में टीन की मात्रा क्या होगी? ऑप्शन है तिरपन किलोग्राम, अस्सी किलोग्राम, चौवालीस किलोग्राम, चौबीस किलोग्राम। इस क्वेश्चन को सोल्व करके आंसर कमेंट बॉक्स में लिख देना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।